हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Studyforcivilservices के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर द BUREAUCRACY में। और लास्ट लेक्चर में हमने गुप्ता पीरियड के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट डिस्कशंस किए थे। होपफुली आप लोगों ने वो लेक्चर देखा होगा और उस लेक्चर को सुनने के बाद आप लोगों ने अपने स्तर से गुप्ता पीरियड को एक बार रिवाइज़ किया होगा और साथ ही साथ क्वेश्चंस भी देखे होंगे। ये पता लगाने की भी कोशिश करी होगी, जितना मैं समझ रहा हूँ कि UPPCS जैसे एग्जाम में गुप्ता पीरियड से अगर कोई क्वेश्चन आता है तो कैसा आता है। ठीक है, तो मेरी कोशिश है कि आपको कनेक्ट करके रखूँ कम से कम उन टॉपिक्स से जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हमेशा एग्ज़ाम में आने के लिए तैयार रहते हैं। ठीक, तो आज हम गुप्ता पीरियड के बाद वाले पीरियड की बात करेंगे जिसका नाम है post Gupta period. ठीक, तो post Gupta period में हमको पता चलता है कि एक प्रकार से देखते हैं कि India में फिर से कई सारे राजाओं का उल्लेख मिलता है, कई सारी डायनेस्टीज़ के इस्टेब्लिशमेंट होने की जानकारी हमको मिलती है। ठीक है, तो हम कह सकते हैं पूरी तरीके से कि भारत का इस समय कोई एक शासक नहीं है। ठीक है, छोटे-छोटे राजवंश स्थापित हैं और उनका कुछ महत्व है, तभी शायद इतिहास के पन्नों में उनको जगह दी गई होगी। ठीक है, तो post Gupta period का मतलब होता है अप टू कह सकते हैं कि हम 650 AD तक, कहाँ तक, लगभग 650 ईस्वी तक या 700 ईस्वी तक भी आप कह सकते हैं इसको। ठीक है, तो ये post Gupta period आप इसके बीच में लाई कर सकते हैं। तो इस post Gupta period में हम देखते हैं कि सबसे ज़्यादा नॉर्थ India में जिसने डोमिनेट किया है उसका नाम है Harshwardhan. क्या नाम है? Harshwardhan. Harshwardhan ने नॉर्थ India में काफ़ी लंबे समय तक हम कह सकते हैं कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को प्रोवाइड किया, राजनीतिक स्थिरता बनी रही। ठीक है, समाज जिस प्रकार से बना हुआ था वैसा बना रहा, मतलब स्थिरता देखने को मिलती है हमको और कुछ कल्चरल एक्टिविटीज़ भी देखने को मिलती हैं। लेकिन Harshwardhan तो चलिए मान लेते हैं कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूलर है post Gupta period में और इसको अंतिम महान हिंदू सम्राट कहा जाता है प्राचीन भारत में। ठीक, लेकिन इससे पहले कि हम Harshwardhan के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करें, हमको ये बात भी पता होनी चाहिए कि post Gupta period में और कौन-कौन सी डायनेस्टीज़ इस्टेब्लिश हुई थी उन दिनों। तो देखिए, इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज़ जो थी उन दिनों की, एक तो है मैत्रक वंश, इसके बारे में पढ़िएगा। ठीक, यशोवर्मन वालमा का, अ, मालवा का जो यशोवर्मन है उसके बारे में पढ़िएगा। ठीक, मौखरी डायनेस्टी जो है kannauj की, उसके बारे में देख लेंगे। ठीक है, कि इसकी स्थापना किसने करी थी, हरिवर्मा ने करी थी। ठीक है ना।
और बंगाल का जो गौड़ वंश है इसके शासक का नाम क्या था और ये किस लिए जाना जाता है। और मालवा के देवगुप्त के बारे में भी जान लीजिएगा कि इन दोनों के बीच में मित्रता थी और कैसे हम कह सकते हैं कि इसने मौखरी वंश के शासक ग्रहवर्मा को पराजित करके और kannauj को हथिया लिया था। तो बड़े ही सेंसेशनल कहानी, सेंसेशनल कहानी आपको देखने को मिलेगी यहाँ पर कि किस प्रकार से Harshwardhan ने अपनी बहन राज्यश्री को कैद से मुक्त करा के पुनः क्या करा, kannauj पर सत्ता स्थापित करी। तो ये सारा ड्रामा आपको इस बीच देखने को मिलता है, ठीक है। तो इन सभी में आप ज़रूर देख लीजिएगा कि इन डायनेस्टीज़ के फाउंडर कौन थे, नंबर एक बात आपको पढ़ना है ये। दूसरा, इनकी कैपिटल कहाँ थी इन सभी की, ये जानना है। और इनमें सबसे इम्पोर्टेंट रूलर्स कौन थे, इसके बारे में भी थोड़ा सा आप लोग देखेंगे, ठीक है। मुख्य रूप से जो kannauj का जो मौखरी वंश है, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट माना जाता है कि ये इसका संबंध वर्धन डायनेस्टी से भी जुड़ के दिखेगा आपको, ठीक है। साथ ही साथ जो बंगाल का शासक है शशांक, उससे इसका क्या रिलेशन था, इस बारे में भी आपको जानकारी मिलेगी जब आप पढ़ेंगे तब। बंगाल जो कह सकते हैं, बंगाल वाला शासक जो है शशांक, वो एंटी बुद्धिस्ट है, ठीक है। और शिव का कौन, शिव का बहुत बड़ा क्या है, भक्त था, ठीक है। तो मैं चाहूँगा कि आप शशांक के बारे में पढ़ें, इसके बारे में, शशांक के बारे में, जो बंगाल का शासक था, कि कैसे इसने देवगुप्त के साथ मिलकर ग्रहवर्मा की हत्या करी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल सनसनीखेज, इसको आप देखेंगे। अच्छा, इसके बाद हम देखते हैं कि Harshwardhan का टाइम पीरियड जान लेना ज़रूरी है कि ये इसका संबंध किसका है, वर्धन वंश से है, और ये कहाँ के हैं, थानेश्वर के हैं। थानेश्वर नाम की जगह कहाँ है, हरियाणा में है, ठीक है। जो इसके शुरुआती प्रमुख शासक हैं वो हैं इसके पिता प्रभाकर वर्धन। कौन है, प्रभाकर वर्धन, ठीक है। और इसका एक भाई है कौन, राज्यवर्धन, और इसकी बहन है राज्यश्री। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि राज्यश्री का विवाह किससे कर दिया गया था, kannauj के शासक ग्रहवर्मा से, ठीक है। अब वो बहू बनकर वहाँ चली गई है। इस बीच हम ये भी देखते हैं कि Harshwardhan के शासक बनने से पहले या ये किस किन परिस्थितियों में शासक बना, ये भी जान लेना काफ़ी ज़रूरी है, ठीक है। तो Harshwardhan से पहले इसका जो भाई है राज्यवर्धन, वो शासक बनता है। राज्यश्री के बारे में जानकारी मिलती है, उसको वहाँ बचाने जाता है, लेकिन धोखे से किसने हत्या कर दी उसकी, बंगाल के शासक शशांक ने। तो इस विषम परिस्थितियों में Harshwardhan को क्या होना पड़ा, सत्तारूढ़ होना पड़ा थानेश्वर का। अब दूसरा इसका टास्क क्या है, बहन को बचाना है, इसके बारे में पता चलता है कि बहन आत्महत्या करने वाली है, ठीक है। ये सारी बातें इसको पता चलती हैं और किसी प्रकार से Harshwardhan रीस्टोर करता है किस चीज़ को? कन्नौज के एम्पायर को, और शासन करना शुरू करता है कन्नौज को अपनी राजधानी बनाकर। और इस तरीके से हम देखते हैं कि जो गौरव पाटलिपुत्र का था प्राचीन काल में, वो अब शिफ्ट होकर कहाँ पहुँच जाता है? कन्नौज में पहुँच जाता है। तो इसको हम कह सकते हैं कि the shifting of the goal post, shifting of the political goal post from Pataliputra to Kannauj. अब कन्नौज को हम देख सकते हैं कि उत्तर भारत की राजधानी लगभग 40 साल तक रहती है। तो हमको ये पता चलता है या पता होना चाहिए कि जो Harshwardhan का जो टाइम पीरियड है वो कितना है, 606 से लेकर 647 तक है। ठीक, Harshwardhan के बारे में जो सोर्सेज हैं जहाँ से हमको जानकारी मिलती है, इसके बारे में भी कई क्वेश्चन एग्जाम में आ जाते हैं, याद रखेंगे। जैसे कि दो किताबें देखेंगे आप, हर्षचरित और कादम्बरी। इसकी रचना किसने करी है? बाणभट्ट ने। किसने करी है? बाणभट्ट ने, जो कि इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है किसके बारे में? Harshwardhan के रूल के बारे में। इसी प्रकार Harshwardhan स्वयं एक विद्वान व्यक्ति है, उसकी भी तीन रचनाएं हमको देखने को मिलती है, प्रियदर्शिका, रत्नावली और नगानंद। याद रखेंगे ना, प्रियदर्शिका, रत्नावली और नगानंद, ये सारी बातें आपको याद रखनी होंगी। ठीक, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हमको देखने को मिली 40 साल तक, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात रही होगी उस समय। अच्छा, दूसरी चीज हम देखते हैं कि Harshwardhan का समकालीन एक चालुक्य शासक भी है, जिसके बारे में मैंने अलग से नहीं लिखा था, यहाँ पे लिख रहा हूँ, और उसका नाम है Pulkesin II। क्या नाम है? Pulkesin द्वितीय। Pulkesin फर्स्ट नहीं, Pulkesin द्वितीय। ठीक है, ये समकालीन है किसका? Harshwardhan का, या कह सकते हैं कि Harshwardhan और ये आपस में क्या है? समकालीन है। दोनों के युद्ध का उल्लेख मिलता है, नर्मदा नदी के तट पर लड़ा गया था, Pulkesin II की जीत होती है, जानकारी मिलती है ऐहोल अभिलेख से, बहुत इंपॉर्टेंट इंस्क्रिप्शन है। ठीक है, ऐहोल इंस्क्रिप्शन से जानकारी मिलती है, जो किसका है? Pulkesin II का है। रचना किसने करी है? रवि कीर्ति ने करी है। किसने करी है? रवि कीर्ति ने। तो ये सारी इंफॉर्मेशन प्लीज़ इतनी तो कम से कम आपको इकट्ठा करनी होगी अगर आप post Gupta period पढ़ते हैं तो। इसके बाद हम देखते हैं कि क्या दक्षिण भारत में कोई राजवंश स्थापित है, तो हमको पता चलता है हाँ, Pallava dynasty की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? पल्लव राजवंश की। तो Pallava dynasty South India की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डायनेस्टी है जो अपनी कल्चरल एक्टिविटीज़ के लिए जानी जाती है। इसी दौरान की बात हो रही है, ठीक, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। Pallava dynasty प्लीज़ आप याद रखेंगे। इसके जो इंपॉर्टेंट रूलर हैं mahendravarman, और हम कह सकते हैं कि नॉर्थ में, अ, Harshwardhan आपस में क्या है? समकालीन है। पल्लवों की राजधानी थी कांची। क्या थी? कांची। पल्लव किस चीज़ के लिए जाने जाते थे? अपनी कल्चरल एक्टिविटीज़ के लिए, खास तौर पे Temple building activity. किस चीज़ के लिए जाने जाते थे? Temple building activity.
ठीक है, तो इन्होंने जिस प्रकार के मंदिरों का निर्माण किया है उसको हम कहते हैं रथ प्रकार के मंदिर। क्या कहते हैं? रथ टाइप ऑफ Temple. रथ Temple भी लिख देता हूँ मैं यहाँ पर, आपको समझ में आ जाएगी बात। जो कि क्या है, मोनोलिथ है। मोनोलिथ का मतलब होता है एकाश्मक है, यानी कि एक ही पत्थर को तराश करके बनाया गया है। तो नकुल रथ, द्रौपदी रथ, भीम रथ, अर्जुन रथ, धर्मराज रथ, ये सारे क्या हैं, इनको हम आ, आ, पगोडा भी कहते हैं। ठीक है, तो ये जो हैं पांच इंपॉर्टेंट रथ जो किसके द्वारा निर्मित किए गए थे, पल्लव राजवंश के शासकों के द्वारा, जिसमें राज सिंह शैली, महेंद्र सिंह शैली, ये सारी बातें आपको याद रखनी होगी, महेंद्र वर्मन शैली सॉरी। ठीक है, तो प्लीज़ जब आप Pallava Dynasty के बारे में बारे में पढ़ें तो कम से कम उनके टेम्पल्स के बारे में ज़रूर पढ़ेंगे कि किस मंदिर का निर्माण किसने करवाया था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से, और एग्जाम में क्वेश्चंस यहाँ से भी आते हैं। ठीक है, तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखेंगे। मैं किसके शासक के समय में क्या-क्या चीज़ें हूँ ये नहीं बता रहा हूँ आपको, मैं खाली सिर्फ ये बता रहा हूँ कि कम से कम रिवीजन करते समय इन सब पॉइंट्स को ज़रूर क्या करें आप, आप इसको रिवाइज करें। कहने का मेरा मतलब ये है। ठीक है, तो उत्तर भारत का Harshwardhan, दक्षिण भारत का पल्लव और मिड India का हम देखेंगे चालुक्य, आपस में क्या है, समकालीन है। शासक का नाम है Pulkesin. ठीक है ना, तो नॉर्थ हम मान लेते हैं Harshwardhan को, Harshwardhan को, बीच में हम मान लेंगे Pulkesin को, और South में आ जाएगा क्या, mahendraverma, जो कि पल्लव शासक है। ठीक है, एक और इंपॉर्टेंट बात Harshwardhan के समय में जो आपको जाननी होगी वो ये कि 629 से लेकर 644 के बीच में हम देखते हैं कि एक चीनी यात्री का आगमन होता है जिसका नाम है huientsang। क्या नाम है? huientsang। huientsang आता है, Harshwardhan के दरबार में भी आता है, पूरे भारत का भ्रमण करता है, Pallava Dynasty में भी जाता है, उत्तराखंड भी आता है और अपना यात्रा वृत्तांत एक विवरण छोड़ के जाता है, जो कि काफ़ी सोर काफ़ी इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है तत्कालीन भारत के समाज और राजनीति के बताने के, मतलब एक इंपॉर्टेंट सोर्स है उस समय की राजनीति का, समाज का और धार्मिक दशाओं का। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर ध्यान में रखिएगा huientsang के बारे में। ठीक, वेरी इंपॉर्टेंट। इसको प्रिंस ऑफ ट्रैवलर्स भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Prince of travellers. एक चीज़ और जानेंगे कि क्या huientsang ने Harshwardhan को किसी नाम से संबोधित किया है, तो उसका नाम है शिलादित्य। किस नाम से जाना जाता है Harshwardhan according to Huien Tsang? Shiladitya. Very important name, याद रखेंगे इस चीज़ को। शिलादित्य किसको कहा जाता है? Harshwardhan को। उत्तराखंड पीसीएस में क्वेश्चन बहुत पहले आया भी था कि शिलादित्य कौन था। ठीक है, ये चीज़ आप याद रखेंगे। प्लस Harshwardhan के द्वारा जारी किए गए सिक्के, Harshwardhan के द्वारा जारी किए गए सिक्कों के बारे में भी आप पढ़ेंगे। प्रशासन जब आप पढ़ेंगे Harshwardhan के बारे में तो आपको पता चलेगा कि वो लगभग वैसा ही था जैसा कि गुप्तास का प्रशासन था, तो उसमें ऐसा कोई चेंज हमको देखने को नहीं मिलता। हाँ, टैक्स सिस्टम आप देख सकते हैं Harshwardhan का, फटाफट अगर देखने का मौका मिलता है या टाइम मिलता है तो ठीक है, इसको पढ़ेंगे। Harshwardhan की कॉइन्स के बारे में पढ़ लेंगे। साथ ही साथ महामोक्ष परिषद करके भी इसने एक kannauj में आयोजन करवाया था, जिसकी अध्यक्षता किसने करी थी? Huien Tsang ने करी थी। ठीक है, तो वो शायद प्रयागराज में करवाया था। तो उस परिषद को क्या हम बुद्धिस्ट की काउंसिल से जोड़ सकते हैं या नहीं, ये भी आप पता लगाइएगा। ठीक है, तो कौन सी सभा? एक बुद्धिस्ट हम कह सकते हैं महामोक्ष परिषद का आयोजन किया गया था। कहाँ? प्रयाग में। ठीक, तो ये भी काफ़ी important cultural point of view हमको दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो इन सब पॉइंट्स को अगर आप कनेक्ट कर सकते हैं आपस में तो जाहिर सी बात है कि आपको इसका लाभ ही मिलेगा। ठीक है, बाकी चीज़ मैं आपसे कहूँगा कि studyforcivilservices के कंटेंट परचेज कर सकते हैं, जिसमें कई सारे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, जिसमें रिकॉर्ड हम देख सकते हैं कि पिछले बार जब प्री का एग्जाम हुआ था तो मुझे ऐसी जानकारी मिलती है कि लगभग 120 से ज़्यादा क्वेश्चंस डायरेक्टली उनके क्वेश्चन बैंक से ही आए थे। तो हो सके तो studyforcivilservices के मटेरियल को परचेज कीजिए, काफ़ी कम समय है और इस कम समय में अधिक से अधिक P I P, P Y Q अगर सॉल्व किया जाए तो हमारे निकलने की जो संभावना एग्जाम पास करने की वो बेहतर हो सकती है। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक पढ़ाई करते रहिए और प्लीज़ रिवाइज ज़रूर करिए। Thank you.